हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार के प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड को लेकर कि जिस तरीके से आपका माहौल बनाया जा रहा है कि जो आपका सुप्रीम कोर्ट में अगली सुनवाई 20 अक्टूबर 2023 को होने वाली है तो इसमें आपके मुख्य न्यायाधीश के माध्यम से जो है वो आपका फैसला लिया जाएगा बीएड वाले मैटर को लेकर। तो इसको लेकर यहाँ पर बात करने वाले हैं। बाकी ये जो आपका सुप्रीम कोर्ट में मैटर चला है तो क्या इससे जो आपका माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के शिक्षक भर्ती का रिजल्ट है तो क्या इस पर भी आपका प्रभाव पड़ेगा, इसको लेकर बात करेंगे। बाकी बीपीएससी प्राइमरी टीचर के रिजल्ट को लेकर और यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन को लेकर, क्योंकि यहाँ पर बहुत कम ही समय जो है आप लोगों को दिया जाएगा। बाकी जो न्यूज़ पेपर में आपका महत्वपूर्ण होगा उसी के बारे में बात करेंगे ताकि आपका समय का भी बचत किया जा सके और बहुत सारे जो आपके अपडेट हैं या फिर जो कुछ भी आपका न्यूज़ हो या फिर जो कुछ भी आपका मिथ वगैरह है, हर एक चीज़ के बारे में जो है आपका यहाँ से जो है वो क्लियर हो जाए। आज का ही न्यूज़ पेपर है, आज है आपका चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस, जिसमें आप हेडलाइन भी देखेंगे जहाँ पर आपका बोला गया कि बीएड अभ्यर्थियों के भाग में फैसला अब यहाँ पर मुख्य न्यायाधीश के कोर्ट में। उम्मीद अभी भी जो है यहाँ पर बीएड अभ्यर्थियों की तरफ से जिंदा है कि अभी भी आपका सुप्रीम कोर्ट से बीएड अभ्यर्थियों को प्राइमरी टीचर का जो आपका रिजल्ट है और जो आपका ज्वाइनिंग है उसमें यहाँ पर शामिल जो है वो कर लिया जाएगा। टोटल प्राइमरी टीचर में आपका उन्यासी हज़ार लगभग आपकी अस्सी हज़ार टोटल वैकेंसी है। और यहाँ पर जो बीएड अभ्यर्थियों की तरफ से याचिका दाखिल की गई थी उसका यहाँ पर शुक्रवार यानी कि कल ही आपका सुनवाई जो है हो चुका है, जो कि जस्टिस एस बोपन्ना और ये जो आपके एम सुंदर सुंदरेश है उनके बेंच में यहाँ पर सुनवाई हुआ, जो कि आप सभी लोग को पता है कि सुनवाई होने के बाद इस मैटर को जो है वो दूसरे बेंच में आपका ट्रांसफर जो है वो कर दिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे तो जो बीएड अभ्यर्थियों के पक्ष से वकील थे उनका यहाँ पर छत्तीसगढ़ के बारे में आपका जिक्र किया गया है कि छत्तीसगढ़ की जो आपकी प्राइमरी टीचर की वैकेंसी थी उसमें यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को निर्णय आने के बाद भी यहाँ पर छत्तीसगढ़ प्राइमरी टीचर की वैकेंसी में बीएड वाले अभ्यर्थियों को शर्त के साथ जो है उन लोग को यहाँ पर नियुक्ति पत्र दे दिया गया है, जो कि छत्तीसगढ़ का मामला और बिहार का मामला दोनों सेम था, क्योंकि दोनों का नोटिफिकेशन सुप्रीम कोर्ट के निर्णय से पहले आ गया था। तो इसलिए जब छत्तीसगढ़ में मौका मिला है तो बिहार के बीपीएससी प्राइमरी टीचर में भी इस बार बीएड अभ्यर्थियों को मौका जो है वो मिले। ऐसा बीएड अभ्यर्थियों के पक्ष से जो वकील थे उनका यहाँ पर कहना था। हालांकि जो छत्तीसगढ़ का मैटर था और जो आपका बिहार का मैटर है इसमें काफ़ी ज़्यादा जो है आपका अंतर है। फिर आगे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका बोला गया है कि जो आपकी सुनवाई हो रही थी जो कि अगले बेंच में जो आपका ट्रांसफर किया गया है तो वो आपका बेंच होगा जस्टिस अनिरुद्ध बोस का जो है वो आपका बेंच होगा। ये जस्टिस अनिरुद्ध बोस वहीं जो है इनका बेंच है जिस बेंच के माध्यम से ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस को मतलब ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को राजस्थान के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से निर्णय आता है कि बीएड अभ्यर्थी पूरे भारत भर से प्राइमरी टीचर की वैकेंसी या फिर पात्रता से मतलब प्राथमिक से जो है अपात्र इनको जस्टिस अनिरुद्ध बोस के बेंच के माध्यम से जो है आपका किया जाता है। उसके साथ ही यहाँ पर जो एनसीटी का अधिसूचना था दो हज़ार अठारह अठारह वाला, जिस अधिसूचना से बीएड वाले प्राइमरी में ब्रिज कोर्स करने के बाद टीचर बनते थे तो उनको यहाँ पर भी जो है आपके जस्टिस अनिरुद्ध बोस के बेंच के माध्यम से उसको यहाँ पर खारिज मतलब निरस्त जो है वो आपका कर दिया जाता है। यहाँ पर बीएड अभ्यर्थियों की तरफ से संख्या बताया गया कि बीपीएससी प्राइमरी टीचर में तीन लाख नब्बे हज़ार जो बीएड कैंडिडेट हैं, जो कि हालांकि इतना ही सेम लगभग थोड़ा बहुत दस से पंद्रह हज़ार कम होंगे जो डीएलएड अभ्यर्थियों की संख्या होगी। आगे यहाँ पर बताया गया कि अगले सप्ताह जो है आपके नए बेंच में जो कि जस्टिस अनिरुद्ध बोस के बेंच पर जो है आपकी सुनवाई होगी, जो कि अगले सप्ताह यहाँ पर डेट नहीं दिया गया है, लेकिन आप लोगों का डेट जो है आपका मिल चुका है, बीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को सुनवाई होगा, जो कि स्टार्टिंग में सोलह अक्टूबर बताया गया था, लेकिन सोलह अक्टूबर नहीं, ऑफिशियल जो आपका मेन है वो आपका बीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस। आप चेक भी जो है कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट केस स्टेटस पे जाकर। और यहाँ पर जो याचिका करता है मतलब बीएड अब जो बीएड कैंडिडेट हैं उनका यहाँ पर कहना है, जो मतलब कोर्ट केस किए हैं, जो याचिका करता है, उनका यहाँ पर कहना है कि अभी भी हमारे तरफ से जो है उम्मीद यहाँ पर जताई जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से न्याय मिलेगा। और यहाँ पर बीपीएससी प्राइमरी टीचर की वैकेंसी जो है, जो टोटल अस्सी हज़ार है, जिसमें आपका रिजल्ट आ रहा है, तो उसमें इस बार क्या है कि बीएड अभ्यर्थियों को यहाँ पर शामिल कर लिया जाएगा और अगली बार आपका शामिल किया जाए फिर न किया जाए, लेकिन इस बार जो है आपका शामिल कर लिया जाएगा। ऐसा बीएड अभ्यर्थियों की तरफ से अभी भी जो है आपका अनुमान लगाया जा रहा है कि हम लोग को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से न्याय जो है आपका मिलेगा। तो ये आपका न्यूज़ पेपर हो गया। अब यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल जो है वो देख लेते हैं। आपकी अगली सुनवाई बीस दस दो हज़ार तेईस को यहाँ पर जो है आपकी होगी, जो कि यहाँ पर आप लोगों का जो डाउट है कि क्या मुख्य न्यायाधीश जो आपके सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, क्या उनके बेंच में या फिर वो भी यहाँ पर जब आपकी सुनवाई होगी तो वो भी यहाँ पर रहेंगे? तो देखिए नहीं, यहाँ पर थोड़ा सा समझिएगा जो आपका कोर्ट का भाषा होता है। जैसे यहाँ पर मान लीजिए कोई भी एक, एक, जो कोई भी यहाँ पर एक आदमी है वो किसी कंपनी में काम करता है, यहाँ पर कंपनी छोड़िए, बल्कि यहाँ पर देखिए जैसे मान लीजिए कोई भी यहाँ पर बच्चा है वो किसी भी विद्यालय में पढ़ता है और अब यहाँ पर बच्चे का मतलब यहाँ पर डिमांड है कि हम यहाँ पर इस विद्यालय में नहीं पढ़ेंगे, हमारा नाम जो है वो काट दिया जाए और हमें यहाँ पर अनुमति मिले कि हम यहाँ पर क्या करेंगे कि किसी दूसरे स्कूल के दूसरे स्कूल में जो है हम अपनी आगे की जो है पढ़ाई करेंगे। तो नॉर्मल सी बात है, ये जो आपका नाम काटने का हो या फिर जो आपका डाटा होता है वो आपकी क्लास टीचर के टीचर के पास होता है। तो यदि क्लास टीचर भी चाहे तो इस बच्चे का नाम तो नॉर्मल सी बात है काट सकता है, लेकिन ये जो बच्चे का नाम कटेगा फिर जो भी इस बच्चे का आगे का प्रोसेस होगा प्रोसेस होगा उसे डॉक्यूमेंट्स दिया जाएगा, नाम काटने का उसको प्रूफ दिया जाएगा ताकि वो किसी अगले स्कूल में जो है पढ़ाई कर सके। तो ये सभी मैटर जो है आपका जो प्रिंसिपल होते हैं उनके माध्यम से जो है वो यहाँ पर बच्चे के पास जो है आपका पहुँचता है। तो यहाँ पर जो आपका मुख्य हो गया, नॉर्मल सी बात है नाम ही काटना था, जो कि यहाँ पर क्लास टीचर भी आपका नाम काट सकता था, लेकिन यहाँ पर प्रिंसिपल के होते हुए जो है वो आपके पास बच्चे के पास डॉक्यूमेंट्स पहुंचेगा कि आपका नाम काट दिया गया, आप किसी और स्कूल में जो है जिस भी स्कूल में आप जाना चाहते हैं उस स्कूल में आप अपना एडमिशन जो है करा सकते हैं। तो इसलिए जो आपका कोर्ट का भाषा होता है, जैसे दूसरे बेंच में आपका केस को ट्रांसफर किया गया तो उसमें आपका यही बोला जाएगा कि जो आपके जस्टिस मतलब मुख्य न्यायाधीश है उनके यहाँ पर कोर्ट में मतलब जो आपका मैटर चला था उसका जो आपका यहाँ पर केस को ट्रांसफर किया गया, तो अब यहाँ पर मुख्य न्यायाधीश के बेंच में जो है इस मैटर का आपका सुनवाई जो है आपका होगा। बाकी जो भारत के जो आपके मुख्य न्यायाधीश हैं जो आपके सुप्रीम कोर्ट के, उनके माध्यम से या फिर उनके सामने आपका सुनवाई नहीं होगा, बल्कि आपका साफ साफ बोला गया कि जो आपके जस्टिस अनिरुद्ध बोस वाला बेंच है उसी बेंच में आपका सुनवाई होगा। तो ये जो आपका माहौल बनाया जा रहा है यहाँ पर बिल्कुल गलत कि यहाँ पर मुख्य न्यायाधीश आपके बैठे रहेंगे या फिर उनके माध्यम से बीएड वाले मैटर को यहाँ पर जो है आपका सुना जाएगा। जस्टिस अनिरुद्ध बोस का बेंच रहेगा, वो तो स्वयं रहेंगे, बाकी उसके अलावा यदि मान लीजिए कोई जज हो उनमें बदलाव होता है तो अलग बात है। और यहाँ पर देखिए डेट भी जो आपका होता है बीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस, कोई फिक्स नहीं है कि उस डेट को आपका होना ही होना है। यदि मान लीजिए अनुपस्थित कोई हो जाता है तो आपका डेट भी जो है वो टल सकता है, लेकिन अभी तक का आप डेट मानेंगे तो 20 अक्टूबर 2023 को अगला डेट जो है आपका मिला है। अब यहाँ पर आगे बात करें जो आपके माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का रिजल्ट है, तो क्या इस पे जो आपका सुप्रीम कोर्ट में मैटर चल रहा है तो क्या इस पे आपका रिजल्ट पे जो है आपका किसी भी तरीके का प्रभाव पड़ेगा? तो देखिए इसमें जीरो परसेंट का भी यहाँ पर प्रभाव जो है आपका नहीं पड़ेगा और जो आपका माध्यमिक और उच्च माध्यमिक टीचर का रिजल्ट है वो अपने समय पर जो है आपका जारी किया जाएगा। अब यहाँ पर आप बोलेंगे कि दस तारीख से बोला गया था, माहौल बनाया गया था कि 10 अक्टूबर को उच्च माध्यमिक, फिर उसके बाद माध्यमिक, इस तरीके से आपका रिजल्ट आएगा। तो अभी तो आपका 14 अक्टूबर हो गया, तो क्यों नहीं यहाँ पर रिजल्ट आया? तो देखिए रिजल्ट में आपका जो थोड़ा सा डिले है वो यहाँ पर आपके जो आपके कट ऑफ है या फिर जो आपके मेरिट है उसको लेकर, क्योंकि आपने देखा था कि बीपीएससी के जो चेयरमैन अतुल प्रसाद जी, उनके तरफ से ट्वीट करके बताया गया था कि तिरालीस इंटू अड़तीस वाला, तो तिरालीस इंटू अड़तीस वाला मैटर था कि यहाँ पर जो आपके टोटल जितने बिहार के यहाँ पर जिले हैं उस तरीके से आपका यहाँ पर मेरिट जो है आपका बनाया जा रहा है। तो इसमें आपके समय लगेंगे, जो कि आपका सब्जेक्ट है टोटल यहाँ पर तिरालीस और टोटल आपके अड़तीस जिले हैं, जिसको यहाँ पर इंटू करने पर सोलह सौ चौंतीस या फिर सोलह सौ तिरालीस इस तरीके से जो कुछ भी आपका आ रहा था। तो यहाँ पर क्या है कि आपका थोड़ा सा समय लग रहा है। जैसे आपका यहाँ पर कंप्लीट रिजल्ट जो है आपका बन जाता है, जो कि लास्ट स्टेज में है, फिर उसके बाद यहाँ पर क्रॉस चेक करने के बाद आप लोगों का रिजल्ट समय रहते यहाँ पर जो है वो जारी कर दिया जाएगा। और ये जो आपका अक्टूबर का मंथ चला है, रिजल्ट आने के बाद, क्योंकि नॉर्मल सी बात है माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के जो शिक्षक हैं आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो चुका है, तो रिजल्ट आने के बाद संभवतः इसी महीने में जो है आप लोगों का रिजल्ट भी आ जाएगा और इसी महीने में जो है आप लोगों का यहाँ पर ज्वाइनिंग भी जो है आपका हो जाएगा। जो कि अब जो आपका डेट बताया गया है कि चौदह चौदह यानी कि आज से बीस तारीख के बीच में कभी भी जो है बीपीएससी जो आपके माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के शिक्षक हैं, इनका जो है आपका रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर आगे प्राइमरी टीचर के रिजल्ट को लेकर बोलें कि क्या यहाँ पर प्राइमरी टीचर का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, क्या यहाँ पर जो आपका सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है बीस तारीख को, क्या उसका इंतजार किया जाएगा, या फिर इसके बाद मान लीजिए कोई उस तरीके का डेट मिल जाता है तो क्या उसका इंतजार किया जाएगा, या फिर मान लीजिए उसके बाद भी आपका सुनवाई हो जाता है तो यहाँ पर जो बिहार सरकार की तरफ से बोला गया था कि हम फिर से नई याचिका दाखिल करेंगे, तो क्या ये लोग उस याचिका को दाखिल करेंगे, फिर उसकी कब सुनवाई होती है, तो क्या उस समय तक यहाँ पर बीपीएससी प्राइमरी टीचर का रिजल्ट आपका जारी किया जाएगा, या फिर अपने समय रहते जिस तरीके से बोला गया था कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का आता है उसी के साथ यहाँ पर प्राइमरी टीचर का भी रिजल्ट जारी कर देंगे। तो देखिए टोटल आपका डिपेंड करता है बिहार सरकार के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर जो आपका केस का मैटर चला सुप्रीम कोर्ट में, इसमें आपका बीपीएससी प्राइमरी टीचर के रिजल्ट पे किसी भी तरीके का आपका प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट हो या फिर पटना हाई कोर्ट हो, उनके तरफ से या फिर किसी भी उस तरीके का माध्यम या फिर आपका नोटिफिकेशन में कहीं पर यह नहीं लिखा गया है कि ये जो आपका बीएड वाले को लेकर शामिल करने को लेकर आपका कोर्ट केस में चला है तो आपका रिजल्ट नहीं जारी किया जाएगा जब तक उन लोग का मामला जो है क्लियर नहीं होता है। तो ये सभी चीज़ें जो है आपके कोर्ट केस में आपके मैटर चलती रहेंगी, लेकिन यहाँ पर रिजल्ट का जो है प्रभाव नहीं पड़ेगा। बाकी यहाँ पर बिहार सरकार चाहे कि हम इस मैटर को लेकर बहाना बनाएं कि जब तक यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट से आपका मामला सॉल्व नहीं होता है तब तक हम यहाँ पर रिजल्ट नहीं जारी करेंगे, तो नॉर्मल सी बात है उन लोग बहाना बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप कानूनी तौर पर देखेंगे और कोर्ट के आपके जो निर्णय हैं उसके माध्यम से देखेंगे तो आपके प्राइमरी टीचर के रिजल्ट पर किसी भी तरीके का रोक जो है आपका नहीं लगा है। और नॉर्मल सी बात है जो आपका कोर्ट हो, चाहे हाई कोर्ट हो या फिर पटना हो, या फिर जो आपका क्वालिफिकेशन डिसाइड किया जाता है एनसीटी की तरफ से वो हो, या फिर आपका बीपीएससी प्राइमरी टीचर का नोटिफिकेशन हो, हर एक चीज़ के माध्यम से देखेंगे तो उसमें डीएलएड के पक्ष में यहाँ पर जो है आपके हर एक चीज़ बातें हैं। तो यहाँ पर बिहार सरकार चाहे तो रिजल्ट जारी कर सकती है अपने समय पे, और यदि उन लोग बहाना बनाकर यदि चाहते हैं कि हम रिजल्ट नहीं जारी करेंगे तब तक जब तक आपका सुप्रीम कोर्ट से कोई उस तरीके का निर्णय या फिर उस एसएलपी को खारिज नहीं किया जाता है या फिर जस्टिस अनिरुद्ध बोस के बेंच में उस मैटर को सुनवाई नहीं किया जाता है तब तक उन लोग नहीं जारी करना चाहते हैं, तो नॉर्मल सी बात है नहीं जारी कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जिस तरीके से आपका बताया जा रहा है, फिर जिस तरीके से अपडेट है कि बीपीएससी प्राइमरी टीचर का भी रिजल्ट जो है वो अपने निर्धारित समय पर ही जो है आपका जारी किया जाएगा।
थोड़ा सा आपका गैप लेकर कि जैसे आपका पहले उच्च माध्यमिक आया, फिर उसके बाद माध्यमिक का, फिर उसके बाद बीपीएससी प्राइमरी टीचर का, तो हो सकता है कि इस तरीके से भी जो है आप लोगों का रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया जाएगा। बाकी जितने भी बीपीएससी प्राइमरी टीचर अभ्यर्थी हैं, जो लोग आप लोग एग्जाम दिए थे, आप लोग का अच्छा खासा नंबर बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है, यदि आपके पास हर एक डॉक्यूमेंट्स आपके पास आपके अपने हाथ में नहीं है तो आप पूरा जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए तैयार रहिएगा। और इसके अलावा जो कुछ भी मतलब मान लीजिए कहीं बोर्ड हो या फिर यूनिवर्सिटी हो, आप लोग अपना डॉक्यूमेंट्स नहीं मंगाए हैं तो आप मंगा लीजिएगा, क्योंकि जैसे आपका प्राइमरी टीचर का रिजल्ट आएगा तो उसमें आपके ज़्यादा समय जो है वो नहीं दिए जाएंगे, चाहे आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो या फिर यहाँ पर जो है आपका ज्वाइनिंग हो। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराने के बाद यहाँ पर तुरंत आप लोगों का ज्वाइनिंग भी हो जाएगा, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि उसी समय छड़ी मतलब तुरंत आपका एक यहाँ पर जैसे मान लीजिए काउंटर कोई बना हो जहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो और उसके जस्ट बगल में आपका ज्वाइनिंग भी हो जाए, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन बहुत मुश्किल है कि इस तरीके का होगा, क्योंकि फाइनल रिजल्ट जब तक आपका जारी नहीं होता है। बाकी यहाँ पर इतना आप ध्यान रखिएगा कि जैसे आपका रिजल्ट आता है तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आपके लिए समय जो है वो नहीं दिया जाएगा, तो इसलिए आप अपना डॉक्यूमेंट्स हर एक चीज़ पहले से जो है अपने पास रखे रहेंगे तो बहुत अच्छी बात है और आपको कोई किसी भी तरीके का दिक्कत भी नहीं होगा, भले ही आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का डेट कभी भी जो है आपका जारी जो है वो कर दिया जाए। तो देखिए अभी के लिए यही अपडेट है। I hope इस मैटर को लेकर आपके रिजल्ट पर किसी भी तरीके का प्रभाव नहीं पड़ेगा और संभवतः पूरा चांस यहाँ पर यही है कि प्राइमरी टीचर का भी रिजल्ट उच्च माध्यमिक, फिर उसके बाद माध्यमिक, फिर उसके बाद आपका प्राइमरी टीचर का रिजल्ट जो है वो जारी किया जाएगा। इसके साथ ही साथ ये भी ध्यान रखिएगा कि जो आपका टीआरई सेकंड का नोटिफिकेशन है जिसमें आपका सिक्स टू एट और नाइन टू ट्वेल्थ आपकी शिक्षक भर्ती करनी है, तो जैसे यहाँ पर माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षक का रिजल्ट आ जाता है या फिर उससे पहले भी यहाँ पर संभवतः पूरा चांस है कि ये जो आपका अक्टूबर का मंथ चल रहा है, इस अक्टूबर के मंथ के लास्ट तक, लास्ट का मतलब ये नहीं कि आपका तीस या फिर इकतीस तारीख, उससे पहले भी यहाँ पर बीपीएससी टीआरई सेकंड का नोटिफिकेशन आ जाता है। जैसे शिक्षा विभाग के तरफ से जो आपका डाटा है या फिर जो आपका क्लियरेंस है या फिर टोटल रिक्तियाँ हैं बीपीएससी के पास जाती हैं, बीपीएससी के माध्यम से आपका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि टीआरई सेकंड में उतना समय जो है बीपीएससी की तरफ से नहीं दिया जाएगा। पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस तक किसी भी हर हाल में जो है वो रिजल्ट यहाँ पर, अरे एग्जाम जो है इसका टीआरई सेकंड का करा लेना है, क्योंकि नॉर्मल सी बात है दो हज़ार चौबीस के लोकसभा इलेक्शन जो है उसके आचार संहिता लागू होने से पहले यहाँ पर इसको जो है टीआरई सेकंड को भी फाइनल कर लेना है, क्योंकि उसके बाद चली जाएगी तो आपका इलेक्शन का वोट बैंकिंग का किसी भी तरीके से प्रभाव ही नहीं पड़ेगा। तो टीआरई सेकंड का नोटिफिकेशन या फिर शिक्षक भर्ती करने से कोई तो फायदा ही नहीं मिलेगा यहाँ पर बिहार सरकार को। तो इसलिए इन सभी बातों को ध्यान रखते हुए अपनी तैयारी भी करते रहेगा। बाकी जो कोई भी अपडेट होता है वो यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर आपके शेयर कर दिए जाते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में देखने को मिलेगा, तो टेलीग्राम से आप जुड़ जाएगा। बाकी आप भी यदि टीचिंग एग्जाम या फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की आप तैयारी करते हैं और आपकी यदि इच्छा हो तब, यदि इच्छा नहीं है तो कोई बात नहीं है, यदि आपकी इच्छा है तो इस platform right to education Sonbhadra को आप सब्सक्राइब जो है कर लीजिएगा। जो कोई भी अपडेट, जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन आता है वो यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पे एक ऑथेंटिक साक्ष्य के साथ यहाँ पर जो है आपका शेयर किया जाता है। ऐसा यहाँ पर बिल्कुल नहीं है कि यहाँ पर कोई उस तरीके का निर्णय नहीं आया और यहाँ पर बोल दिया जाए कि बीएड वाले अभ्यर्थियों का केस जो है आपका खारिज हो गया या फिर डीएलएड वाले अभ्यर्थियों का केस जो है आपका खारिज हो गया। तो जो यहाँ पर आपके ऑथेंटिक न्यूज होते हैं या फिर जो भी यहाँ पर साक्ष्य के साथ आपके प्रूफ होते हैं, हर एक चीज़ जो है आपके इस प्लेटफॉर्म पर शेयर जो है वो किए जाते हैं। तो अभी के लिए यही अपडेट है, बाकी मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.